सतगुरु रूपी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. साध संगत जी, सतगुरु माता जी का दासी लाख लाख शुक्राना करती है, जिनकी कृपा से हमारा ये जीवन का सफ़र तय हो रहा है, जीवन का सफ़र कट रहा है। हाँ संगत जी, सतगुरु माता जी की ही असीम कृपा से दासी आप जी के चरणों में ये एक कहानी शेयर करने जा रही है। आप जी ये कहानी प्रवान करें। इस कहानी द्वारा हमें यही सीख मिली है कि जो सतगुरु के चरणों में भोले भाले बनकर आते हैं वही सतगुरु के दर पर टिक सकते हैं, और जो चतुर चालाक बनकर आते हैं वे ज़्यादा दिन तक गुरु के दर पर टिक नहीं सकते। भोले भाव रीझे रघुराई, कहते हैं कि भोले जो बनकर आते हैं उन्हीं पर ये सतगुरु निरंकार खुश होता है, ऐसा इस कहानी में बताया गया है। साध संगत जी कहते हैं एक आनंद नाम का भोला भाला युवक था। वह कोई भी काम नहीं करता था, बस खाता ही रहता और सोता रहता। उसके घर वालों ने कहा, चलो निकलो घर से, कोई काम तो करते नहीं हो, बस पड़े ही रहते हो और खाना खाते रहते हो। वह घर से निकलकर एक आश्रम में पहुंच गया। वहां उसने देखा कि गुरुजी हैं, उनके शिष्य कोई काम नहीं करते, बस मंदिर की पूजा करते हैं। उसने मन में सोचा, यह तो बहुत अच्छा काम है, कोई काम धाम नहीं, बस पूजा ही तो करनी है। तो उसने गुरुजी के पास जाकर पूछा, गुरुजी क्या मैं यहाँ रह सकता हूँ? गुरुजी बोले, हाँ हाँ, क्यों नहीं। आनंद ने कहा, लेकिन मैं कोई काम नहीं कर सकता हूँ। तो गुरुजी ने कहा, कोई काम नहीं करना, बस आ, कोई काम नहीं करना, बस पूजा ही करनी है। तो आनंद ने कहा कि ठीक है, ये काम तो मैं कर ही लूँगा। वह आनंद आश्रम में रहने लगा। सारा दिन वह खाता रहता और प्रभु भक्ति के गीत गाता रहता। इस तरह वह अपना समय व्यतीत कर रहा था। तो कहते हैं कि एक महीना हो गया। फिर एक दिन एकादशी आई। उसने रसोई में जाकर देखा कोई खाने की तैयारी नहीं थी। उसने गुरुजी से पूछा, गुरुजी आज खाना नहीं बनेगा क्या क्या? गुरुजी ने कहा, नहीं, आज तो एकादशी है, तुम्हारा भी उपवास है। उसने कहा, नहीं, अगर हमने उपवास कर लिया तो कल का दिन ही नहीं देख पाएंगे, हम तो उपवास कर ही नहीं सकते, हमें तो बहुत भूख लगती है। तो गुरुजी ने कहा, आपने पहले क्यों नहीं बताया? फिर गुरुजी ने कहा, ठीक है, तुम ना करो उपवास, पर खाना भी तुम्हारे लिए कोई नहीं बनाएगा, तुम्हें खुद ही खाना बनाना पड़ेगा। तो आनंद ने कहा, ठीक है।
गुरुजी ने कहा कि जब तुम खाना बना लो तो भगवान राम जी को भोग जरूर लगा देना और नदी के उस पार जाकर अपनी रसोई बना लो। ठीक है। लकड़ी, आटा, तेल, सब्जी लेकर आनंद चले गए खाना बनाने के लिए। खाना बनाया, खाने लगा तो याद आया कि गुरुजी ने कहा था कि भगवान राम जी को भोग लगाना है। वह गाने लगा, वह कहने लगा, आओ मेरे भगवान राम जी भोग लगाओ, प्रभु श्री राम जी आइए, आइए श्री राम जी मेरे भोजन का भोग लगाइए। कोई ना आया तो बेचैन हो गया, यहाँ तो भूख लग रही है और भगवान राम जी तो आ ही नहीं रहे हैं। तो आगे से बोलना वह और तो कुछ जानता नहीं था। प्रभु साक्षात, पर गुरु जी की बात माननी भी जरूरी थी। फिर उसने कहा, देखो प्रभु राम जी, मैं समझ गया कि आप क्यों नहीं आ रहे हो, क्योंकि मैंने रूखा सूखा खाना बनाया है, आपको तो अच्छा खाना खाने की आदत है, इसलिए आप नहीं आ रहे हो। तो सुनो प्रभु, आज वहाँ पर कुछ नहीं बना है, सबकी एकादशी है, खाना हो तो यह भोग ही खा लो। भगवान श्री राम अपने भगत की इस बात पर बड़े मुस्कुराए और माता सीता जी के साथ प्रकट हो गए। भगत भगत मन में सोचता है, गुरु जी ने तो कहा था कि भगवान राम जी आएंगे, पर यहाँ तो माता सीता जी भी आई हैं और मैंने तो भोजन बस दो ही लोगों का बनाया है, चलो कोई बात नहीं, आज इन्हें ही खिला देते हैं। बोला, प्रभु मैं भूखा रह गया, लेकिन मुझे आप दोनों को देखकर बहुत अच्छा लगा, लेकिन अगली एकादशी पर आप ऐसा ना करना, पहले बता देना कि आप कितने लोग आ रहे हैं और हाँ थोड़ा जल्दी आना। भगवान राम जी उसकी इस बात पर बहुत खुश हुए और भोजन ग्रहण करके चले गए। और अगली एकादशी तक भो, भोला आनंद सब कुछ भूल गया था। उसे लगा प्रभु ऐसे ही आते होंगे और प्रसाद ग्रहण करते होंगे। फिर एकादशी आई, उसने खाना बनाया और उसने कहा कि आओ भगवान राम जी। उसने गुरुजी से कहा, गुरुजी मुझे थोड़ा ज़्यादा खाना दे देना क्योंकि दो लोग आते हैं। गुरुजी मुस्कुराए, भूख के कारण गुरुजी कहने लगे कि इसको ज़्यादा ही भूख लगती है और ये ज़्यादा खाना खाता है। गुरुजी ने कहा, ले जा अनाज। अब की बार उसने तीन लोगों का खाना बनाया। फिर उसने कहा, आइए प्रभु राम जी, आइए सीता माता जी, मेरे भोजन का भोग लगाइए।
प्रभु की महिमा भी निराली है। भगत के साथ कौतुक करने में भगवान को बड़ा मजा आता है। इस बार भगवान राम जी भाई लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न और हनुमान जी को लेकर आ गए। भगत को चक्कर आ गए। क्या हुआ? एक का भोजन बनाया तो दो आ गए, दो का खाना ज़्यादा बनाया तो पूरा खानदान ही भगवान तो लेकर आ गए हैं। लगता है आज भी भूखा ही रहना पड़ेगा। सबका भोजन लगाया और बैठे बैठे देखता रहा। अनजाने में ही उसकी एकादशी हो गई और फिर अगली एकादशी आने से गुरुजी से कहा, गुरुजी यह आपके प्रभु श्री राम जी अकेले क्यों नहीं आते? हर बार कितने सारे लोग अपने साथ ले आते हैं, इस बार अनाज ज़्यादा देना। गुरुजी को लगा कि कहीं यह अनाज बेचता तो नहीं है, मुझे देखना पड़ेगा भंडार में। तो गुरुजी ने कहा, जितना अनाज चाहिए इसको दे दो। और गुरुजी छुप कर देखने चल पड़े। इस बार आनंद ने सोचा कि खाना पहले नहीं बनाऊंगा, पता नहीं कितने लोग आ जाएंगे, पहले बुला लेता हूँ फिर बनाता हूँ। फिर उसने भगवान को आवाज़ लगाई, प्रभु श्री राम जी आइए, मेरे भोजन का भोग लगाइए। सारा राम दरबार मौजूद। इस बार हनुमान जी भी साथ आए। यह क्या, भोजन तो तैयार ही नहीं। भगत ठहरा, भोला भाला, कहा, प्रभु श्री राम जी इस इस बार मैंने खाना नहीं बनाया। प्रभु श्री राम जी ने पूछा, क्यों? मुझे मिलेगा तो है नहीं, फिर क्या फ़ायदा भगवान का। प्रभु श्री राम जी, मैंने इस बार खाना नहीं बनाया क्योंकि मुझे मिलेगा तो है नहीं, फिर क्या फ़ायदा बनाने का। भगवान राम जी मुस्कुराए, सीता माता जी भी मुस्कुराई। उसके मासूम जवाब से लक्ष्मण जी बोले, अब क्या करें प्रभु? प्रभु बोले, भगत की इच्छा तो पूरी करनी ही होगी, चलो लग जाओ काम में। क्योंकि भगत ने कहा था, भगवान जी आप खुद ही खाना बना लो। तो भगवान जी ने कहा, चलो खाना अब खुद ही बनाना पड़ेगा, भगत की बात तो माननी पड़ेगी। लक्ष्मण जी ने लकड़ी उठाई, माता सीता जी आटा छानने लगे। भगत एक तरफ बैठा हुआ देखता रहा। माता सीता जी रसोई बना रही थी तो कई ऋषि मुनि, यक्ष, गंधर्व आदि प्रसाद लेने आने लगे। इधर गुरु खाना तो इधर गुरु जी ने देखा खाना तो बना नहीं। भगत एक कोने में बैठा है। पूछा, बेटा क्या बात है, खाना क्यों नहीं बनाया? तो आनंद खाना क्यों नहीं बनाया? बोला, अच्छा किया गुरुजी जो आप आ गए। आनंद बोला, अच्छा किया गुरुजी जो आप आ गए, देखिए कितने लोग आए हैं प्रभु श्री राम जी के साथ। गुरुजी बोले, मुझे तो को, कोई भी दिखाई नहीं दे रहा तुम्हारे और अनाज के सिवा। आनंद भगत ने अपना माथा पकड़ लिया। एक तो इतनी मेहनत भगवान कराते हैं, प्रभु भूखा भी रखते हैं और ऊपर से गुरु जी को दिख भी नहीं रहे हैं, यह बड़ी मुसीबत है। प्रभु श्री राम जी से कहा, आप गुरु जी को क्यों नहीं दिख रहे हो? प्रभु श्री राम जी बोले, मैं उन्हें नहीं दिख सकता। तो आनंद बोला, क्यों? वह तो बड़े पंडित हैं, ज्ञानी हैं, विद्वान हैं, उन्हें तो बहुत कुछ आता है, उन्हें आप क्यों नहीं दिख सकते? प्रभु श्री राम जी बोले, माना कि उन्हें सब कुछ आता है, पर वह तुम्हारी तरह सरल नहीं है, इसलिए मैं उन्हें नहीं दिख सकता। तो आनंद ने गुरु जी से कहा, गुरु जी प्रभु कह रहे हैं आप सरल नहीं हैं, अगर आप सरल नहीं हैं तो प्रभु को आप दिख नहीं सकते। तो आगे से गुरु जी रोने लगे, कहने लगे, वाक्य में ही मैंने सब कुछ पाया, सरलता नहीं पा सक पा सका तुम्हारी तरह। प्रभु तो मन की सरलता से ही आते हैं। और फिर जब आनंद ने भगवान श्री राम जी से कहा कि मेरे गुरु जी को भी दर्शन कराओ, तो आनंद के कहने पर भगवान श्री राम जी ने गुरु जी को भी मामूली सी झलक दिखाई, गुरु जी को भी थोड़ी सी भगवान की झलक दिखाई दी। कहने का भाव यही है, भोले भाव रीझे रघुराई, जो भोले बनकर सतगुरु के चरणों में आते हैं वही सतगुरु के चरणों में, वही सतगुरु के दिल में अपनी जगह बना लेते हैं। और सतगुरु को ऐसे भगत की हर एक बात जो है वो पूरी करनी पड़ती है। ऐसे ही दासी सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज की भी बातें आप जी के चरणों में शेयर करेगी। सतगुरु की तो जितनी भी बातें की जाएं उतनी ही कम है। सतगुरु ने तो हमें सारी उम्र ही दी है, कैसे मानवता को समर्पित रहे, कैसे समर्पित होते रहे, हर एक भगत की बात को मानते रहे। ऐसे ही दासी आप जी के चरणों में सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज की बात भी शेयर करने जा रही है। एक बार अहमदाबाद के जोनल इंचार्ज महात्मा सतगुरु बाबा जी के पास अपने किसी काम से गए दिल्ली में, तो सतगुरु बाबा जी से उन्होंने मिलना था। सतगुरु बाबा जी मिलने के लिए सतगुरु बाबा जी मिलने के लिए आ गए। वो एक रूम में सेवादार महात्माओं ने उन्हें बिठा दिया। सतगुरु बाबा जी आए। सतगुरु बाबा जी ने उस महात्मा से सारा हालचाल पूछा, परिवार के बारे में भी पूछा और फिर उनसे ये भी पूछा कि आप किस काम से आए हैं। तो वो महात्मा कहते हैं कि जब सारी बात हो गई तो कहते हैं सतगुरु बाबा जी ने मेरे लिए सेवादार महात्माओं को कहा कि इनके लिए ठंडा लाओ, इनको चाय पानी पिलाओ, नाश्ता कराओ, खाना खिलाओ। कहते हैं कि मुझ नाचीज की भी इतनी सतगुरु ने चिंता की, इतनी फिक्र की। साध संगत जी, ये सतगुरु उन्हीं की फिक्र करते हैं, उन्हीं की चिंता करते हैं जो सतगुरु के पास भोले भाले बनकर आ जाते हैं। सतगुरु को सब पता होता है, ये हर घट का अंतर्यामी है। ये अपना अपना अंतर्यामी तो हर इंसान है, लेकिन ये जो भगवान होते हैं ये सबके अंतर्यामी होते हैं। तो सतगुरु को सब पता था कि ये मेरा भोला भाला भगत है, ये अंदर बाहर से एक है, इसलिए सतगुरु के दिल में उन्होंने अपनी जगह बना ली और इस तरह उन्होंने प्यार पाया। तो वो महात्मा ये बात कहते कहते रोने भी लग गए। कहते हैं कि सतगुरु नु सिख प्यारे अपने पुत्र धियां तो, सतगुरु अपने सिक्खां नूं ही दीन ईमान समझदा ए, कहे अवतार गुरु सिख ताईं अपनी जान समझदा ए। वाकई में ही सतगुरु को अपने सिख बड़े प्यारे होते हैं और सतगुरु को अपनी संगत से बड़ा प्यार होता है और सतगुरु सत्संग को बहुत ही अहमियत देते हैं। हर बात में सतगुरु यही कहते हैं कि सत्संग करनी है। जब सत्संग में आते हैं तो सेवा भी होती है और सिमरन भी होता है। जैसे समर्पण दिवस वाले दिन तेरह मई को हमारे होली सिस्टर बहन समता जी भी अपने विचारों में बता रहे थे। कहते हैं कि मंडे को कहते हैं कि जब सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ग्राउंड नंबर आठ में सत्संग करके कोठी में वापस आए तो कहते हैं मैं बाबा जी से मिलने के लिए गई। तो बाबा जी कहते हैं कि आज आप सत्संग में नहीं दिखे। तो कहते हैं कि मैंने कहा कि कल मंडे को मेरा बहुत ही मुश्किल पेपर है, इसलिए मैं उसकी तैयारी कर रही थी और मैं सत्संग में नहीं आई। तो बाबा जी ने कहा कि क्या आप खाना नहीं खाते हो, खाना कभी मिस करते हो, आप क्या और काम नहीं करते हो, और काम भी तो करते हो। इसी तरह ये सत्संग भी बहुत ज़रूरी है। सत्संग में भी, सत्संग को भी सबसे पहल देनी है, सबसे पहले सत्संग में आना है। तो वो बहन समता जी कहते हैं इस तरह सतगुरु ने हमें समझाया कि प्रथम भक्ति संतन कर संगा, सबसे पहले भक्ति की सीढ़ी संतों महापुरुषों का संग है। हाँ, सत्संग को बहुत ही अहमियत देते थे सतगुरु और हर समय यही कहते थे कि ये जो साध संगत है ये मेरे सिर का ताज है। ऐसे ही एक और महात्मा अपने विचारों में बता रहे थे, कहते हैं कि एक महात्मा थे, उनका लीडर्स के साथ बहुत ही आना जाना था, बहुत ही उनका उठना बैठना आना जाना था। तो वो जो लीडर्स थे वो उस, वो कहते हैं उस महात्मा से कि हमें भी सतगुरु बाबा जी से मिलवाओ। तो उस महात्मा ने सतगुरु बाबा जी से बात की कि लीडर्स आपसे मिलना चाहते हैं। तो बाबा जी ने बाबा जी ने उनको टाइम दे दिया कि इस टाइम पर आ जाना। तो आगे से वो महात्मा कहते हैं कि हम सतगुरु बाबा जी के पास टाइम से भी पहले पहुंच जाएंगे, क्योंकि सतगुरु का टाइम जो होता है वो बड़ा ही कीमती होता है और सतगुरु को तो बहुत सारे काम होते हैं, इसलिए हमने सतगुरु बाबा जी के समय की तरफ भी ध्यान देना है। तो कहते हैं कि जो ये लीडर्स होते हैं इनका इतना भगवान से प्यार नहीं होता, तो ये अपने ही दुनियावी कामों में उलझे रहते हैं। ये अपने दुनियावी कामों में इतने बिजी हो गए कि जिस समय पर सतगुरु बाबा जी के पास पहुंचना था उस समय तक तो वो वहीं पर ही थे। तो कहते हैं वो बाबा जी के पास अभी उन्होंने जाना था पचास साठ किलोमीटर चल के, तो वहाँ से चलने में उन्हें टाइम भी लगना था। तो वो जो महात्मा थे वो कहते हैं कि हम तो लेट हो गए हैं, आ, बहुत हमने तो जल्दी निकलना था, बहुत लेट हो गए हैं, अब बाबा जी को क्या जवाब देंगे अगर बाबा जी पूछेंगे। तो आगे से वो लीडर्स कहते हैं कि आप बाबा जी को कह देना कि इनकी सीएम के साथ मीटिंग थी इसलिए लेट हो गए। तो आगे से वो महात्मा कहते हैं कि मैं बाबा जी के आगे झूठ नहीं बोल सकता। तो वो कहते हैं कोई बात नहीं, आप ये बात बोल देना। तो उन्होंने डर के कारण उन्होंने कह दिया चलो ठीक है। तो जब वो बाबा जी के पास पहुंचे, बाबा जी उनकी वेट कर रहे थे और काफ़ी लेट हो गए, बाबा जी को काफ़ी समय उनकी वेट करनी पड़ी। तो जब वो पहुंचे वहाँ कैसे महात्मा कहते हैं बाबा जी हम लेट हो गए, हमें माफ़ करना। तो बाबा जी कहते हैं क्यों, क्या बात हुई, सतगुरु अंतर्यामी को तो सब पता होता है। तो आगे से वो महात्मा कहते हैं इनकी सीएम के साथ मीटिंग थी। तो बाबा जी मुस्कुराने लगे। बाबा जी ने उन लीडर्स की बात सुनी और जो भी बात करनी थी वो बात करके बाबा जी ने कहा, वो महात्मा वो लीडर्स कहने लगे अच्छा बाबा जी आपका शुक्रिया, आपको आपको काफ़ी देर वेट भी करनी पड़ी, इसके लिए हम आप जी से क्षमा भी चाहते हैं। तो आगे से बाबा जी ने कहा ठीक है। तो वो नमस्कार करके बाबा जी को जाने लगे। तो बाबा जी ने उस महात्मा को रोक लिया। बाबा जी कहते हैं आप रुको, आप नहीं अभी जाओगे। वो लीडर्स तो रूम से बाहर चले गए, लेकिन उस महात्मा को बाबा जी ने कहा, बाबा जी कहते हैं कि जो ये दुनिया वाले लोग होते हैं, ये तो झूठ बोल लें तो कोई बात नहीं, चल जाता है, लेकिन आप तो महापुरुष हैं, महापुरुषों को झूठ बोलना शोभा नहीं देता है। तो वो महात्मा बड़े ही शर्मिंदा हुए। बाबा जी कहते हैं कि आप कह रहे थे कि सीएम के साथ मीटिंग थी, लेकिन आपने ये बात झूठ बोली है। हाँ संगत जी, अंतर्यामी को क्या नहीं पता, ये घटघटवासी को सब पता होता है। बाबा जी ने यहाँ पर भी हमें ये दिखाया कि जो संत महात्मा होते हैं ये हमेशा ईमानदार ही बनकर अपना जीवन व्यतीत करते हैं। संतों महात्माओं को कभी भी किसी बात में भी झूठ नहीं बोलना चाहिए। जो सच्चाई है वो सच्चाई ही रखनी चाहिए। इसलिए हमने, हमें इस बात से भी यही शिक्षा मिली है कि हमने कभी भी झूठ नहीं बोलना, हमने हमेशा सच ही बोलना है। ये हमें सतगुरु ने सिखाया है। अगर हम सतगुरु की शिक्षाओं को याद कर रहे हैं, सतगुरु की बातों को याद कर रहे हैं, तो हम उन शिक्षाओं को कर्म रूप में भी ढालें, तभी इन शिक्षाओं को सुनने का और सुनाने का फ़ायदा है। कहते हैं कि साधु का जो बोल भी आए सुनना और सुनाना है, इस मन ने सुनना है और कर्म द्वारा सुनाना है। हम सतगुरु माता जी के चरणों में यही अरदास करते हैं, यही आशीर्वाद मांगते हैं, सच्चे पातशाह हमें, हम जो भी सुनते हैं उस पर हम अमल भी करें। अमला नाल होणगे निबेड़े, जात तेरी किसे पूछनी नहीं। संगत जी, अमल करने से ही बात कर बनेगी। अगर बातों से बात बन जाती तो फिर सतगुरु को कहना ही ना पड़ता कि बातों से अगर बात बने तो फिर सतगुरु को कहना ही ना पड़ता कि कर्म करो। इसलिए हमें सतगुरु जैसा सिखा रहे हैं, हमने उस बात पर चलते जाना है और सतगुरु की बात को मानते चले जाना है। हाँ संगत जी, यही आशीर्वाद दासी अपने लिए सतगुरु माता जी से मांगती है कि जो भी बोल बोले जा रहे हैं इन बोलों के ऊपर हमें तो, तोलना भी आ जाए, अमल रूप में लाना भी आ जाए। ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸੰਤ ਤੇਰੇ ਮੇਰੀ ਮਾਲਾ ਦੇ ਮਣਕੇ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੱਕਦੀ ਹਾਂ ਇਬਾਦਤ ਹੋ ਹੀ ਜਾਂਦੀ ਏ। सच्चे पातशाह जिस तरह आप जी ने जोड़ा है इसी तरह जोड़ के रखना और हर एक जीव के ऊपर सच्चे पातशाह अपना मेहर भरा हाथ रखना, किसी को भी कोई कमी ना देना, खुशी इतनी देना कि कोई कमी ना देना। भरो खुशियों से सबके दामन कि कहीं कोई कमी ना रहे। खुशी दे दो इतनी सच्चे पातशाह, खुशी इतनी दे दो कि संतों महात्माओं की झोली भी छोटी पड़ जाए। ऐदे दर ते ने खुशियां हजारां, सच्चे पातशाह के दर पर खुशियां हजारां हैं। सच्चे पातशाह हमें इतना आशीर्वाद देना कि हम इन खुशियों को अपनी झोली में समेट पाएं और आप जी के वचनों पर चलते चले जाएं। जो भी आप जी चाहते हो इन वचनों पर हम अमल कमाएं। मनिए जेकर वचन गुरु दा उस्तत गुर दी होवेगी, आपे सिमरन होवेगा ते गुरमत दूर खलोवेगी। गुरु वचनों को मान के मन से जो सेवा की जाती है, सबसे उत्तम, सबसे ऊंची वो सेवा कहलाती है। संगत जी, जो भी हम सुनते हैं उस पर अमल कमाएं, यही आशीर्वाद दासी साध संगत माँ से भी मांगती है। सतगुरु माता जी से तो मांगती ही है, आप साध संगत माँ से भी मांगती है, यही आशीर्वाद देना। दासी सिमरन कराएगी और विचार करते हुए दासी से बहुत सी गलतियां हुई होंगी, आप जी क्षमा कर देना। साध संगत जी सिमरन में सभी मिलकर साथ देना। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए सतगुरु माता सुदीक्षा सविंदर हरदेव जी महाराज की जय। निरंकारी राजमाता गुरुबचन अवतार की जय। साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.